Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो प्राचीन कालीन भारत के प्रमुख स्थल हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इस वीडियो में हम आपको पढ़ाएंगे वेंगी तथा वात, वातापी का इतिहास। ठीक है, तो कई बार आ, मतलब एग्ज़ाम में ये चीज़ें पूछी जाती हैं, जैसे कि नेट का एग्ज़ाम है और आपका सेकंड ग्रेड टीचर का एग्ज़ाम है, इन सभी में इतिहास से संबंधित ये जो स्थल है इनके बारे में पूछा जाता है। तो देखिएगा वीडियो को आप ध्यान से देखें, आपको एग्ज़ाम में बहुत ही हेल्प मिलेगी। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन कालीन प्रमुख स्थल वेंगी एवं वातापी का इतिहास। वेंगी, तो जो ये वेंगी है ये कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो आंध्र प्रदेश की कृष्णा तथा गोदावरी नदियों के बीच नेल्लोर के उत्तर में वर्तमान पेडवेगी नामक स्थान से वेंगी को समीकृत किया जाता है। ठीक है, तो वेंगी कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश में। ओके, समुद्रगुप्त के लेख में इस राज्य का उल्लेख दक्षिणापथ के राज्यों के साथ हुआ है। यहाँ का राजा हस्तिवर्मन था, उसे पहले समुद्रगुप्त ने पराजित किया, परंतु फिर कृपापूर्वक मुक्त कर दिया। हस्तिवर्मन संभवतः है सायकायन वंश का राजा था। ठीक है, वातापी के प्रसिद्ध चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने वेंगी को जीतकर अपने छोटे भाई विष्णुवर्धन को यहाँ का उपराजा बनाया था। कालांतर में उसी ने यहाँ एक स्वतंत्र चालुक्य वंश की स्थापना की, जिसे पूर्वी चालुक्य वंश कहा जाता है। जल्दी ही यह एक स्वतंत्र राज्य बन गया तथा विष्णुवर्धन ने वेंगी के पूर्वी चालुक्य वंश की स्थापना की। कई बार उत्तराधिकार के प्रश्न पर यह राज्य राष्ट्रकूटों, चोलों तथा कल्याणी के चालुक्यों के बीच भी विवाद का कारण बना था। ठीक है, तो यह था आपका वेंगी। अब अगला स्थल आता है वातापी। कर्नाटक राज्य के बीजापुर जिले में वर्तमान बादामी ही प्राचीन काल का वातापी है। अर्थात वातापी का जो वर्तमान नाम है वो क्या है? बादामी है। यह नगर चालुक्य वंश की राजधानी थी। ठीक है, तो वातापी है यह चालुक्य वंश की राजधानी था। इसकी स्थापना पुलकेशिन प्रथम ने की तथा यहाँ एक सुदृढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया। उसके उत्तराधिकारियों के समय में इस नगर की महती उन्नति हुई। आठवीं शताब्दी के मध्य यहाँ राष्ट्रकूटों ने अधिकार कर लिया था।
वातापी हिंदू, बौद्ध तथा जैन धर्मों का प्रसिद्ध केंद्र था। चालुक्य शासकों ने यहाँ अनेक निर्माण कार्य करवाए। यहाँ से पाषाण काटकर बनवाए गए चार स्तंभ युक्त मंडपों के उदाहरण मिलते हैं। इसमें तीन हिंदू तथा एक जैन का है। सभी में स्तंभों वाले बरामदे, मेहराबदार ताक तथा वर्गाकार गर्भगृह हैं। एक वैष्णव गुहा मिलती है यहाँ से, जिसके बरामदे में विष्णु की दो रिलीफ मूर्तियाँ कौन कौन सी? अनंत साई तथा नृसिंह रूप मिलती हैं। गुफाओं की भीतरी दीवारों पर सुंदर चित्रकारियां मिलती हैं। इनकी वास्तु तथा स्थापत्य सराहनीय है। ठीक है, तो ये था आपका वातापी नामक स्थल, जिसके बारे में एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। और यदि आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हमें सुझाव आप दे सकते हैं। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।